है गाइस कैसे हैं आप उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगा सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीडियो को बिल्कुर भी स्किप नहीं करना है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ तो प्लीज से चैनल को सब्सक्रेब करके वैल आइकन को प्राइस कर देना है जिसे कि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो चलिए दोस्तों बीना टाइम हो आए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जाना है अपने मुलकी सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद थोड़ा सा स्क्रोल कर लेना है नीचे की और नेक्स्ट यहाँ से आपको मिल जाता है नोटिफिकेशन एंड इस्टेटस बार तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको थोड़ा से नीचे जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है Manage Notification तो इस पर आपको क्लिक कर दोना है फिर यहाँ से आपको थोड़ा से और नीचे जाना है यह application आपको मिल जाते हैं तो यहाँ पर इन application में से किस से ज्यादा notification आती है तो आपकी अधिकतर लोगों के पास Chrome से जादा notification आती है तो इसको आपको ज्यादा से disenable करते ना है बाकि आपके पास जिस भी application से ज्यादा notification आती है जैशे की Facebook चे तो इसे भी disenable कर देते हैं तो अब इस application से कोई भी notification नहीं आएगी जितने application आपर शो हो रहा है इन में से आप किसी भी application की notification को बंद कर सकते हैं अपने phone में So guys, I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आज की इस वीडियो में इतना ही है मिलते एक next interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए Bye Bye and Take Care